Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे थर्ड यूनिट है आपका, जिसमें आपका सेवेंथ क्वेश्चन है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका सेवेंथ है, जो कि आपका zoology का पार्ट है, ठीक है, zoology और Bsc आपका 2nd Semester के, 2nd Semester के लिए है आपका zoology, जिसमें हमने एक से लेकर छः तक आपके क्वेश्चन डिस्कस कर लिए हैं, जो कि हम लॉन्ग आंसर टाइप की बात कर रहे हैं, लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपने एक से छः तक नहीं देखे तो पहले उनको देखिए, उसके बाद आपको ये देखना है, ठीक है। सभी क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि जो क्वेश्चन हम यहाँ पर करा रहे हैं वो सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही हम एक एक करके डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर सात कह रहा है पाइरुविक अम्ल, ठीक है, पाइरुविक अम्ल के ऑक्सी ऑक्सीकरण का वर्णन कीजिए। पाइरुविक अम्ल का जो ऑक्सी ऑक्सीकरण होता है उसका क्या करना है, यहाँ पर वर्णन करना है आपको, ठीक है। कह रहा ऑक्सी श्वसन में एक ग्लूकोज के अणु से कुल कितने एटीपी बनते हैं, ठीक है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट कुल कितने बनते हैं ये आपको बताना है। या आपसे पूछ सकता है, ठीक है, या तो ये पूछ सकता है या आपसे पूछ सकता है अथवा करके क्रेब्स चक्र का सचित्र वर्णन कीजिए, इसको ही क्या कहते हैं, क्रेब्स चक्र कहते हैं, ठीक है। पाइरुविक अम्ल के ऑक्सी ऑक्सीकरण को ही क्या कहते हैं, क्रेब्स चक्र कहते हैं। उसमें एटीपी का फॉर्मेशन पूछा है कि ग्लूकोज के एक अणु से कुल कितने एटीपी बनते हैं, ये आपको सब बताना है, ठीक। तो चाहे ये वाला पूछे और चाहे ये वाला पूछे, ठीक है, आंसर यही लिखना है, ठीक है, दोनों में। पाइरुविक अम्ल का ऑक्सी ऑक्सीकरण क्या है, पाइरुविक अम्ल का ऑक्सी ऑक्सीकरण। अगर हम पाइरुविक अम्ल की बात करें तो सूत्र क्या होता है, C three H four O three, ठीक है, सी थ्री एच फोर और ये आपका होता है ओ थ्री, ठीक। इसको हम कुछ इस तरह से लिख दें, C three H four O three क्या हो जाएगा आपका, C H three C double bond O single bond C double O H, ठीक है, तीन और एक चार, ये हो गया आपका पाइरुविक एसिड, ठीक है, पाइरुविक एसिड का सूत्र है ये। तो पाइरुविक अम्ल का ऑक्सी ऑक्सीकरण क्या होता है, कह रहा पाइरुविक अम्ल का ऑक्सीकरण, ठीक है, कब, एरोबिक कंडीशन में। जो आपकी एरोबिक कंडीशन का मतलब है कि वायवीय श्वसन, ये किसमें होगा, वायु के प्रेजेंट में जो श्वसन होता है, ठीक है, वायवीय, वायवीय श्वसन कहते हैं इसको, ठीक है, वायवीय श्वसन यानी कि एरोबिक कंडीशन में ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड चक्र क्या होता है, ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड चक्र, इसको टीसीए कहते हैं, क्या कहते हैं, टी ट्राई कार्बोक्सिलिक एसिड साइकिल द्वारा होता है, ठीक है। इसे सिट्रिक एसिड साइकिल के नाम से भी जानते हैं, किस नाम से जानते हैं, सिट्रिक एसिड साइकिल के नाम से भी जानते हैं, सी ए सी, ठीक है। और कह रहा है क्रेब्स चक्र में प्रवेश से पहले पाइरुविक अम्ल जो तीन कार्बन का यौगिक है, एक कार्बन, दो कार्बन, तीन कार्बन, ठीक है, पाइरुविक अम्ल में कितने कार्बन है, एक दो तीन, तो ये कह रहा है क्रेब चक्र में प्रवेश लेने से पहले पाइरुविक अम्ल जो तीन कार्बन का यौगिक है वो CO2 के एक अणु, किसको, CO2 के एक अणु को मुक्त करके दो कार्बन यौगिक बना लेता है, ठीक है। दो कार्बन यौगिक का क्या बना लेगा आपका, एसिटाइल को एंजाइम बनाता है, ठीक है। जो तीन आपके कार्बन है इसमें से क्या करेगा, एक CO2 को बाहर निकाल देगा, क्या करेगा, यहाँ से CO2 को बाहर निकाल देगा, ठीक है। और क्या बना लेगा आपका, दो कार्बन वाला, ठीक है, दो कार्बन वाला एसिटाइल को एंजाइम बना लेगा। यह क्रिया कार कार्बोजाइलेज, क्या कार्बोजाइलेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। किसकी उपस्थिति में होती है, ये एंजाइम है कार्बोजाइलेज, ये आपको याद रखना है, ठीक है, इसकी उपस्थिति में ये क्रिया होती है, ठीक है। क्या कहा, <clears throat> जो आपका पायरुविक एसिड था वो <clears throat> Krebs cycle में प्रवेश लेने से पहले ही क्या करता है, जो तीन कार्बन का होता है वो क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल देता है और क्या करता है, दो कार्बन वाला एसिटिल को एंजाइम बना लेता है। ये क्रिया किसकी उपस्थिति में होती है, कार्बोक्सिलेज की उपस्थिति में होती है, जो एक एंजाइम है, ठीक है, ये आपको याद रखना है, की उपस्थिति में होती है। यह सेलुलर रेस्पिरेशन का एक प्रकार है, ठीक है, सेलुलर मतलब कोशिकीय रेस्पिरेशन का एक प्रकार है, कोशिकीय श्वसन का एक प्रकार है, ठीक। कह रहा एसिटाइल को एंजाइम ए, ठीक है, को एंजाइम एसिटाइल ए का निर्माण किस तरह से होता है, फॉर्मेशन ऑफ एसिटाइल कोएंजाइम। कह रहा पायरुविक एसिड के एसिटाइल कोएंजाइम का निर्माण ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन, क्या ऑक्सीडेटिव डीकार्बोक्सिलेशन यानी कि CO2 का बाहर निकलना, ठीक है, क्या है CO2 का बाहर निकलना किससे, पायरुविक एसिड से, इसके द्वारा होता है। कह रहा है यह एक जटिल प्रक्रिया है, ठीक है, यह एक कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है। इस क्रिया में पांच आवश्यक को फैक्टर यानी कि सहकारक होते हैं जो इस अपक्रिया के लिए आवश्यक होते हैं। वो कौन कौन से हैं, थायमिल पायरोफॉस्फेट जिसे कहते हैं टीपीपी, ठीक है, थायमिल पायरोफॉस्फेट ये एंजाइम है। और क्या है, एनएडीपी, क्या है, एनएडीपी, और कोएंजाइम ए आपका, ठीक है, क्या कोएंजाइम ए, और और अगला क्या है आपका, लाइपेज है, क्या है, लाइपेज, ठीक है, क्या है, लिपोइक, ठीक है, sorry lipoic, L I P O I C, lipoic acid. और नेक्स्ट क्या है, एम जी, ठीक है, मैग्नीशियम प्लस प्लस, इस पे दो चार लगे हैं, ये कैटायन है आपका। यह क्रिया निम्न प्रकार से होती है, तो इसमें कुछ को फैक्टर हैं पांच, ये आपको याद रखना कौन सा है, thiamine pyrophosphate T P P N A D P, coenzyme आपका को एसिटिल ए होगा, ठीक है, को एंजाइम ए, और आपका लिपोइक होगा, और क्या होगा आपका मैग्नीशियम प्लस प्लस होगा। ये कुछ आपके को एंजाइम हैं जो इस अपक्रिया के लिए आवश्यक होते हैं। कौन सी अपक्रिया के लिए, क्या बनाते हैं, पायरुविक एसिड से डीकार्बोक्सिलेशन कर देते हैं और वहां से क्या बनाते हैं, दो कार्बन वाला आपका पायरु क्या बना देते हैं, को एंजाइम बना देते हैं, ठीक है, एसिटिल को एंजाइम का फॉर्मेशन कर देते हैं। अब देखो पायरुवेट की अगर हम बात करें प्लस एसिटिल को एंजाइम, ये आपका क्या है, एंजाइम है, ठीक है, को एंजाइम ए क्या है आपका, एंजाइम है, और प्लस क्या है आपका एनएडी, ये ये क्या है आपका एंजाइम, ठीक। अब पायरुवेट डीहाइड्रोजनेज क्या है, पायरुवेट डीहाइड्रोजनेज, ये भी आपका क्या है, एंजाइम है, ठीक है, एंजाइम है। और नीचे आपका एम जी टू प्लस का क्या है, कैटायन, ये भी आपका एक प्रकार का एंजाइम है। टीपीपी भी आपका एंजाइम है, लिपोइक एसिड भी आपका एंजाइम है, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, ये पाँच, एक दो तीन चार पाँच, ये पांचों आपके एंजाइम इसमें उपयुक्त हो रहे हैं। और ये पांचों मिलके क्या बनाएंगे, एसिटिल को एंजाइम, क्या बनाएंगे, एसिटिल को एंजाइम, ठीक है। को एंजाइम से आपका एसिटिल को एंजाइम बना देंगे, ठीक। प्लस एनएडी, जो आपका एनएडी है, एनएडी किस में कन्वर्ट हो जाएगा, N A D H two, N A D H two, ये आपका क्या होता है, हाइड्रोजन कैरियर होता है, ठीक है। ये इलेक्ट्रॉनों को कैप्चर कर लेता है, ठीक, और अब हाइड्रोजन कैरियर होता है, हाइड्रोजन को कैप्चर कर लेता है, और दो हाइड्रोजन इसमें आके लग गए, ठीक है, और आपका एक बाहर क्या निकल गया, सी ओ टू ग्रुप आपका एक बाहर निकल गया, ठीक है। तो इस तरह से ये पांचों एंजाइम जो आपके दे रखे हैं आवश्यक, उनकी उपस्थिति में ये क्रिया होती है, जहाँ पर आपका एसिटिल कोएंजाइम, ये किससे बनता है, कोएंजाइम से एसिटिल कोएंजाइम बन जाता है, एनएडी से एनएडीएच टू बन जाता है, ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाता है, ठीक है। ये आपकी क्रिया होती है। ये कब की बात है, क्रेब चक्र से पहले की बात है, ठीक है। क्रेब साइकिल में प्रवेश करने से पहले की ये पाइरुविक अम्ल की कहानी है, ठीक। कह रहा है क्रेब चक्र, ठीक है, क्रेब साइकिल, इसे साइट्रिक एसिड चक्र या टीसीए, ठीक है, क्या कहते हैं, टीसीए के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, इसे टीसीए साइकिल भी कहते हैं। कह रहा है एसिटिल कोएंजाइम ग्लाइकोलिसिस तथा क्रेब चक्र के बीच जोड़ने वाली, क्रेब चक्र के बीच जोड़ने वाली एक कड़ी है, क्या है, एक कनेक्टिंग लिंक है, किसके बीच में, किसको जोड़ता है ये, एसिटिल कोएंजाइम ग्लाइकोलिसिस तथा क्रेब साइकिल, ठीक है, किसको, ग्लाइकोलिसिस, ग्लाइकोलिसिस प्लस किसको जोड़ता है आपका, क्रेब चक्र, ठीक है, क्रेब साइकिल, इनको जोड़ने वाली कड़ी है कौन सा, एसिटिल कोएंजाइम, एसिटिल कोएंजाइम, ये इन दोनों को जोड़ने का एक माध्यम है, ठीक है, किसको, ग्लाइकोलाइसिस और क्रेब्स साइकिल को जोड़ने का एक माध्यम कौन है आपका, एसिटिल कोएंजाइम है, जो इन दोनों को जोड़ के रखता है, ठीक है।
कह रहा है यूकैरियोटिक में सिट्रिक एसिड साइक्लिक माइटोकॉन्ड्रिया में के मैट्रिक्स में होती है, ठीक है। जो यूकैरियोटिक कोशिकाएं होती है उनमें जो सिट्रिक एसिड साइकिल माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होती है, यही वाली साइकिल, ठीक है, टीसीए, इसी को कहते हैं सिट्रिक एसिड साइकिल। क्या कहते हैं? सिट्रिक एसिड साइकिल। कह रहा है इसके संपूर्ण ऑक्सीकरण से CO2 तथा H2O बनते हैं। क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड आपको मिलेगा, प्लस क्या मिलेगा आपका H2O, इन दोनों का फॉर्मेशन होता है। तथा क्रेब चक्र के स्टेप्स निम्न है, जो आपका क्रेब साइकिल होता है उसके कुछ स्टेप्स हैं, एक एक करके स्टेप्स दिए गए हैं, वो आपके नीचे दे रखे हैं, ठीक है। सभी को एक एक करके हम जानेंगे कौन कौन से स्टेप्स हैं क्रेब साइकिल के आपके, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, नीचे आपका पूरा क्रेब साइकिल दे रखा है, ठीक है, उसको भी समझना है। तो इस ये जो स्टेप्स हैं इन पे ध्यान देना है, ठीक है, स्टेप्स को समझना है। जैसे स्टेप आपको समझ में आ जाएंगे, जो स्ट्रक्चर होता है पूरा एक साइकिल होता है, वो आप आसानी से समझ सकते हो, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है स्टेप्स पे। पहला स्टेप्स क्या है? एसिटिल कोएंजाइम, जो कि कितने कार्बन का होगा आपका? दो कार्बन का होगा, ठीक है। ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, ठीक है, जो कितने कार्बन का होगा आपका? चार कार्बन का, ठीक है। एसिटिल कोएंजाइम दो कार्बन का, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड चार कार्बन से मिलकर सिट्रिक एसिड क्या बनाता है? सिट्रिक एसिड कितने कार्बन का होगा? सिट्रिक एसिड छह कार्बन का होगा, ठीक है। किस किस के मिल से बनेगा? एसिटाइल कोएंजाइम दो कार्बन और ऑक्जेलो एसिटिक एसिड चार कार्बन, ये दोनों आपस में मिल जाते हैं और क्या बनाएंगे आपका? सिट्रिक एसिड बनाएंगे, जो कि आपका कितने कार्बन होगा? छह कार्बन का होगा, ठीक है, बनाते हैं। कह रहा है एंजाइम साइट्रेट सिंथेटिक, ठीक है, एंजाइम साइट्रेट सिंथेट्स होता है। इस क्रिया में H2O के एक अणु की आवश्यकता होती है। तो इस क्रिया को क्या, किसकी आवश्यकता हो, आवश्यकता होगी? H2O का एक अणु, ठीक है, ये भी इस क्रिया के लिए जिसमें दोनों मिल रहे होंगे, यहाँ पर H2O का अणु भी आपका इसमें कंबाइन करेगा, ठीक। और कह रहा है और कोएंजाइम ए को स्वतंत्र कर देता है और आपका जो कोएंजाइम ए था वो वापस बाहर आ जाएगा, ठीक। दूसरा स्टेप क्या कह रहा है? कह रहा है एकोनिटेज, क्या कह रहा है? एकोनिटेज। इसमें क्या होगा? कह रहा है एंजाइम की उपस्थिति में एकोनिटेज एंजाइम है ये, ठीक है, क्या है ये? एकोनिटेज आपका एक एंजाइम है। इसकी प्रेजेंस में क्या होगा? जो सिट्रिक एसिड था उससे सिट्रिक एसिड से सिस निकोटिएज, सिस एकोनिटेज एसिड बनता है। क्या बनेगा? जो आपका सिट्रिक एसिड था किसकी उपस्थिति में? एकोनिटेज की उपस्थिति में क्या बनेगा? सिस एकोनिटेज एसिड बनेगा, ठीक है, जो जल के एक अणु से क्रिया करके क्या बनाएगा? आइसोसाइट्रिक एसिड, जो जल के एक अणु के साथ में रिएक्ट करेगा और क्या बनाएगा? आइसोसाइट्रिक एसिड का फॉर्मेशन कर देगा, ठीक है। तो ये हो गए स्टेप नंबर दो।
थर्ड क्या कह रहा है, यानी कि आइसोसाइट्रिक बन गया हमारा सेकंड स्टेप में। थर्ड कह रहा है आपका आइसोसाइट्रिक एसिड, ठीक है, जो आपका आइसोसाइट्रिक एसिड होता है छह कार्बन वाला, वो ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड, क्या है, ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड, ये भी छह कार्बन का होता है, का बना होता है। ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड कितने का होता है, छह कार्बन का। और एंजाइम क्या होता है आपका, आइसोसाइट्रेट डिहाइड्रोजनेज होता है, ठीक है, आइसोसाइट्रेट जी डिहाइड्रोजनेज NADP क्या होता है, NADP का एक अणु रिड्यूस हो जाता है, क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है और NADPH बनाता है, क्या बनाता है आपका, NADPH का फॉर्मेशन करेगा, ठीक है। तो ये आपका स्टेप कौन सा हो गया, स्टेप हो गया थर्ड, ठीक है। ये जो आपका NAD और NADP है, इनका आपको नाम लिखना है, ठीक है, क्या क्या नाम, दोनों के आप नाम लिख लो, ठीक है। NAD, NADP का नाम होता है निकोटिनामाइड एडेनिन, निकोटिनामाइड लिख लो भाई, NAD, पहले NAD का नाम लिख लो, निकोटिनामाइड, टिनामाइड, निकोटिनामाइड क्या होगा आपका, एडेनिन, एडेनिन, निकोटिनामाइड एडेनिन, और आपका क्या हो जाएगा, di nucleotide phosphate, di nucleotide phosphate, ठीक है, क्या हो जाएगा आपका, निकोटिनामाइड एडेनिन डाई न्यूक्लियोटाइड फास्फेट, किसका हो गया ये, NADP का हो गया, ठीक है, किसका हो गया, NADP का। और NAD का कहाँ तक छोड़ना आपको, डाई न्यूक्लियोटाइड तक, ठीक है। NAD का क्या हो जाएगा आपका, nicotinamide di nicotinamide adenine dinucleotide, NAD का हो जाएगा। और P हो गया तो क्या हो जाएगा, निकोटिनामाइड डाई एडेनिन डाई न्यूक्लियोटाइड फास्फेट। और NADPH अगर आ जाए तो फास्फेट के आगे आपको क्या जोड़ देना, हाइड्रोजन जोड़ देना, ठीक है। NADP, NAD, sorry, NADPH, ठीक है। तो फास्फेट तक सेम रहना, आगे क्या जोड़ देना इसमें, एक हाइड्रोजन और जोड़ देना है, ठीक है, हाइड्रोजन आपको इसमें और जोड़ देना, तो क्या हो जाएगा आपका nicotinamide adenine di di nucleotide phosphate hydrogen, di nucleotide phosphate hydrogen आपका ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका NAD, NADP और NADPH, ठीक है, NAD, NADP और NADPH। इसके बाद में कुछ और आपके शॉर्ट टर्म में यूज होने वाले हैं, ठीक है, उनको आप लिख लो। देखो एक तो होगा आपका GDP, क्या होगा, GDP, ठीक है, क्या है, GDP आपका। दूसरा क्या है आपका GTP, GDP और GTP। और एक आपका होगा FAD, FADH2, क्या है, FADH2। दो इन तीनों के नाम आपको याद रखना है, ठीक है। ग्वानोसिन, इसका हो जाएगा आपका गुआनोसिन, गुआनोसिन diphosphate, guanosine diphosphate, ठीक है। और इसका क्या हो जाएगा, ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट, क्या हो जाएगा, ग्वानोसिन और हो जाएगा ट्राइफॉस्फेट, ट्राइफॉस्फेट हो जाएगा, ठीक है। टी एच ए बना लेना यहाँ पर फॉस्फेट। और इसका F A D H two क्या हो जाएगा, F A D H two का फ्लेविन एडेनिन क्या हो जाएगा, flavin, flavin adenine, flavin adenine. बाकी आपका क्या बन गया, डाई न्यूक्लियोटाइड, डी से क्या हो जाएगा आपका डाई न्यूक्लियोटाइड, और बाकी आपका एच से क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन, ठीक है। तो ये आपको इनके कुछ टर्म याद रखना है क्योंकि बीच बीच में यही यूज होंगे आपके G T P, A T P, N A D, N A D P, N A D P H, F A D H two. तो ये आपके बीच में यूज होंगे जिनके आपके शॉर्ट टर्म में यूज होंगे, ये आपको इनका फुल फॉर्म याद रखना है, ठीक है। जीडीपी आपका क्या हो जाएगा, guanosine diphosphate, GTP guanosine triphosphate, F A D H two क्या हो जाएगा, फ्लेविन एडेनिन डाई डाइन्यूक्लियोटाइड और हाइड्रोजन, ठीक है, डी डाइन्यूक्लियोटाइड और हाइड्रोजन। तो यहाँ पर आपका क्या हो गया, एन ए डी पी एच बन गया, ठीक है। क्या बन गया, एन ए डी पी एच किससे, रिड्यूस होकर। अब देखो इसका पूरा एक साइकिल दे रखा है, ठीक है, क्या दे रखा है, इसका एक पूरा साइकिल दे रखा है जो कि आपको बनाना है, आपको इसको याद करना है, ठीक। क्या करना है, इस साइकिल को आपको याद करना है। कैसे करना है, सबसे पहले पायरुविक एसिड, क्या है आपका पाइरुविक एसिड, जो क्रेब साइकिल में प्रवेश करने से पहले क्या हो जाता है भाई, क्रेब साइकिल में प्रवेश करने से पहले ये क्या बना लेता है, दो कार्बन का एसिटिल कोएंजाइम बनाता है। क्या बनाता है, दो कार्बन का एसिटिल कोएंजाइम बनाता है। पहले ये कितने कार्बन का है, ये जो आपका पाइरुविक एसिड है ये कितने कार्बन का होता है, थ्री कार्बन का होता है, ठीक है। क्या होता है आपका C H three C double bond O single bond C double O H, ठीक है, ये होता है। अब ये करता क्या है, यहाँ से ये क्रेब चक्र यहाँ से शुरू होना है, इसमें आने से पहले ये क्या कर देता है, एक सी ओ टू को बाहर कर देता है। क्या कर देता है, सी ओ टू को बाहर कर देता है, ठीक है। और दो हाइड्रोजन कौन ले जाता है, ये एन ए डी क्या करेगा, टी पी पी की उपस्थिति में, ये भी क्या है, ये टी पी पी आपका एंजाइम है, क्या है, एंजाइम है, इसकी उपस्थिति में एन ए डी क्या करेगा, N A D H two बना लेगा, यानी कि दो हाइड्रोजन को ये कैप्चर कर लेगा, कौन, एन ए डी, और ये बाहर निकाल देगा दो हाइड्रोजन को। तो ये जो आपका एसिटिल कोएंजाइम है ये कितने कार्बन का बन गया, ये भी बन गया आपका दो कार्बन का, ठीक है। कितने कार्बन का बन गया, ये आपका दो कार्बन का बन गया।
अब इसमें आपका एंजाइम क्या है, सिट्रेट सिंथेटेज, क्या है, सिट्रेट सिंथेटेज, ये रिएक्शन करेगा, ठीक है, एसिटिल कोएंजाइम से, और क्या बनेगा आपका, सिट्रिक एसिड बनाएगा, जो कि छह कार्बन का है। क्या बनाएगा, ये पहली स्टेप हो गई आपकी। इसमें क्या बन रहा है अब आपका, सिट्रिक एसिड बन रहा है, किससे, सिट्रेट सिंथेटेज से। कौन रिएक्शन कर रहा है आपका, एसिटिल कोएंजाइम, जो कि सिट्रेट सिंथेट से अभिक्रिया करने के बाद क्या बना रहा है, सिट्रिक एसिड, जो कि कितने कार्बन का है आपका, छह कार्बन का है, C six H eight O seven, ठीक है। क्या होता है आपका, सी सिक्स एच एट और ओ सेवन होता है इसका, ठीक है जी, आपको याद रखना, ठीक है, जितने मुझे याद है मैं आपको सब लिख लूंगा। अब ये जो आपका सिट्रिक एसिड होता है छह कार्बन वाला, यहाँ पर इसके एक जल के मालिक्यूल की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। अब ये क्या करेगा, एकोनिटेज, क्या है, एकोनिटेज की एंजाइम की उपस्थिति में, ये क्या है, एकोनिटेज आपका एंजाइम है, ठीक है, क्या है, एंजाइम है एकोनिटेज, इसकी उपस्थिति में क्या बनाएगा ये, सिस एकोनिटिक एसिड, क्या बनाएगा आपका, सिस एकोनिटिक एसिड बनाएगा, ठीक है, सिस एकोनिटिक एसिड जो कि आपका छह कार्बन का होता है, ठीक है, कितने कार्बन का होता है, छह कार्बन का, सी सिक्स एच सिक्स और ओ सेवन, ये हो गया आपका सिस एकोनिटिक एसिड हो गया, ठीक है। इसके बाद आपका आ जाता है एकोनिटेज, क्या आ जाता है आपका, एकोनिटेज दोबारा से। अब एकोनिटेज, अब इसमें क्या होगा, एक जल का अणु और डाल देंगे, ठीक है, किसमें, सिस एकोनिटेज एसिड में एक जल का अणु डाल देंगे और ये आपका एंजाइम होगा, ठीक है, एकोनिटेज। इसकी उपस्थिति में क्या होगा, यहाँ से क्या बनेगा आपका, आइसोसिट्रिक एसिड बनेगा, जो कि दोबारा से छह कार्बन का होगा, ठीक है, आइसोसिट्रिक एसिड, ठीक है, C six H eight O seven, C six H eight और ओ सेवन, ठीक है, ये बन गया आपका आइसोसिट्रिक एसिड। अब यहाँ से आपका क्या होगा, आइसोसिट्रेट डीहाइड्रोकार्बोजिनेज, कार्बोजिनेज, ठीक है, डीहाइड्रोजिनेज, ये भी आपका क्या है, एंजाइम है, ठीक है, क्या है, एंजाइम है, जो क्या करेगा, और यहाँ से आपका NAD दो हाइड्रोजन को कैप्चर करके क्या बना लेगा, NADH2, NAD दो हाइड्रोजन को कैप्चर करेगा और क्या बना लेगा, NADH2 की फॉर्म में बाहर आ जाएगा, ठीक है। सिक्स कार्बन का था आइसो आइसोसिट्रिक एसिड। अब ये किसकी उपस्थिति में, आइसोसिट्रेट और डिहाइड्रोजनेज की उपस्थिति में क्या बना लेगा, ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड बना लेगा, जो कि छह कार्बन का होगा। ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड आपका दोबारा से छह कार्बन का होगा, ठीक है, C six H six O seven, क्या होगा आपका, सी सिक्स एच सिक्स और ओ सेवन, ठीक है, ऑक्जेलोसक्सिनिक एसिड। अब यहाँ पर हमने क्या ले लिया, कैटालिस्ट ले लिया, ठीक है, M N two plus, M N plus plus, और ये किसकी उपस्थिति में होता है, कार्बोक्सिलेज, ठीक है, कार्बोक्सिलेज। और यहाँ से क्या हो जाता है, एक सी ओ टू ग्रुप आपका यहाँ से एक बाहर निकल जाता है, ठीक है, सक्सिनिक एसिड से सी ओ टू बाहर निकल जाएगा, छह कार्बन का है तो पांच कार्बन का यौगिक यहाँ पर बनेगा आपका, क्या बनेगा, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, जो कि पांच कार्बन का है, क्या है, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, जो कि पांच कार्बन का है, ठीक है, तो हो जाएगा सी फाइव एच सिक्स और ओ फाइव, ये हो गया आपका अल्फा कीटो अल्फा ग्लूटा अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, ठीक है, जो कि पांच कार्बन का है।
और ये क्या है आपका, ये आपका आ गया एंजाइम, ठीक है, जो यहाँ से आगे बढ़ने, बढ़ते समय इस एंजाइम का उपयोग हो रहा है, ठीक है, alpha ketoglutaric acid dehydrogenase, alpha ketoglutaric acid dehydrogenase, ये क्या है आपका एंजाइम है, जो क्या करेगा आपका यहाँ पर को एसिटिल होगा, को एसिटिल एंजाइम और आपका को एंजाइम होगा और आपका क्या होगा टीपीपी एंजाइम, क्या होगा टीपीपी एंजाइम, जो हमने ऊपर पढ़े थे पांच एंजाइम आवश्यक उनमें से है ये। और एनएडी क्या करेगा, एनएडीपीएच बना लेगा, क्या करेगा एनएडीपीएच बना लेगा और यहाँ से एक CO2 group आपका बाहर निकल जाएगा। क्या होगा, जब दोबारा से पांच कार्बन वाले में से एक CO2 बाहर निकल जाएगा तो जो बनेगा वो कितने कार्बन का होगा, छह कार्बन का होगा, ठीक है, कितने कार्बन का होगा, छह कार्बन का। तो यहाँ पर क्या बनेगा आपका सक्सीनिल को एंजाइम फोर कार्बन का, ठीक है, सक्सीनिल को एंजाइम फोर कार्बन का आपका बनेगा। अब ये जो जीडीपी है, अभी हमने देखा था ना जीडीपी, ठीक है, ग्वानोसिन डाइफॉस्फेट, ग्वानोसिन डाइफॉस्फेट था, ठीक है। जीडीपी से क्या बनेगा, अब जीटीपी बन जाएगा। अब इसमें ट्राइफॉस्फेट आ जाएगा, ठीक है, क्या आ जाएगा, ट्राइफॉस्फेट। डाइफॉस्फेट से कहाँ कन्वर्ट हो रहा है, ट्राइफॉस्फेट में। एंजाइम कौन सा है आपका, सक्सीनिक थायोकाइनेज, ये क्या है आपका एंजाइम है, सक्सीनिक थायोकाइनेज, थायोकाइनेज। इसकी उपस्थिति में क्या बनेगा आपका, सक्सीनिक एसिड बनेगा, जो कि कितने कार्बन का होगा, दोबारा चार कार्बन का होगा, ठीक है। सक्सीनिक एसिड आपका चार कार्बन का होगा, ठीक है, सी फोर एच सिक्स और ओ फोर, ये हो गया आपका सक्सीनिक एसिड। अब सक्सीनिक एसिड से दोबारा क्या होगा आपका फ्लेवोप्रोटीन होगा, जो कि आपका एंजाइम है, ठीक है। फ्लेवोप्रोटीन क्या है आपका, एक एंजाइम है, जो क्या करेगा, एफ ए डी दो हाइड्रोजन को यहाँ से कैप्चर करेगा और क्या बना लेगा, F A D H two. ये क्या होते हैं, हाइड्रोजन कैरियर होते हैं, ठीक है। N A D, N A D, N A D और एफ ए डी, ये हाइड्रोजन को ले जाते हैं, ठीक है, अपने साथ में बाइंड करके। अब F A D, F A D two बना लेगा और यहाँ से क्या बन जाएगा आपका फ्यूमेरिक एसिड, जो कि फर्दर कितने कार्बन का होगा, चार कार्बन का, ठीक है, चार कार्बन का। यहाँ से केवल हाइड्रोजन निकल रहा है, ठीक है, कार्बन अभी नहीं निकल रहा है, कार्बन निकलेगा CO2 की फॉर्म में, ठीक है। तो ये दोबारा से चार कार्बन का आपका क्या बन जाएगा, फ्यूमेरिक एसिड बन जाएगा यहाँ पर, ठीक है। फ्यूमेरिक एसिड सी फोर, ये हो गया आपका फ्यूमेरिक एसिड सी फोर, और एच यहाँ से दो निकल गए तो एच कितने रहेंगे, फोर, और ओ पे कोई फर्क नहीं पड़ा, ठीक है। C four H four O four, ये फ्यूमेरिक एसिड आपका बन जाएगा। जहां आपको क्या करना है, दोबारा से एक जल का अणु इसमें ऐड कर देना है। क्या करना है, इसमें एक दोबारा से जल का अणु ऐड कर देना है। जल का अणु ऐड करने के बाद क्या बन जाएगा, ये मैलिक एसिड, क्या बन जाएगा, मैलिक एसिड बन जाएगा। यहाँ पर आपका एंजाइम नहीं है, केवल क्या हो रहा है, जल के एक अणु का एडिशन हो रहा है और क्या बन रहा है आपका, मैलिक एसिड बन रहा है, जो कि दोबारा से आपका चार कार्बन का है, ठीक है। कितने कार्बन का है, चार कार्बन का है। अभी इस वाले कार्बन में, इस वाले में फ्यूमेरिक एसिड में एच टू ओ जोड़ दो तो कार्बन कोई बढ़ा, कोई नहीं बढ़ा। हाइड्रोजन कितने बढ़े, दो, तो चार और दो कितने हो जाएंगे हाइड्रोजन, छः। ऑक्सीजन कितना बढ़ा, एक, तो ऑक्सीजन कितने हो गए, पांच। ये हो गया आपका मैलिक एसिड हो गया, ठीक है। अब मैलिक एसिड में क्या होगा आपका, मैलेट डिहाइड्रोजनेज, ये आपका एंजाइम होगा। क्या होगा? मैलेट डिहाइड्रोजनेज आपका एंजाइम की तरह कार्य करेगा और यहाँ से एनएडी, एनएडी आएगा और क्या करेगा? दो हाइड्रोजनों को यहाँ से खींच के ले जाएगा। एनएडी क्या करेगा? दो हाइड्रोजन को यहाँ से आपका खींच के ले जाएगा। जब दो हाइड्रोजन को यहाँ से खींच के आपका ले जाएगा, ये दो हाइड्रोजन यहाँ से कम हो जाएंगे, एनएडी से क्या बन जाएगा? एनएडीएच2 बन जाएगा और आपका जो प्रोडक्ट बनेगा वो क्या होगा? ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। क्या होगा? ऑक्सैलो एसिटिक है यहाँ पर, ठीक है, ट्रिक नहीं है, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड जो कि कितने कार्बन का है? चार कार्बन का, ठीक। अब यहाँ पर जो आपका पांच चार कार्बन का था मैलिक एसिड, इसमें से क्या निकालना है? दो हाइड्रोजन यहाँ से निकाल दो, बकाया यहाँ पर लिख दो, वही आपका ऑक्सैलिक, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनेगा, ठीक है। तो सी फोर, अब दो हाइड्रोजन निकल गए, यहाँ पर हाइड्रोजन कितने रहेगा? फोर, ऑक्सीजन पे कोई फर्क नहीं पड़ा, ये बन गया आपका ऑक्सैलो सिट्रिक एसिड। क्या बन गया? ऑक्सैलो सिट्रिक एसिड बन गया, ठीक है। अब यहाँ से ये कहानी दोबारा से आपकी क्या हो जाती है, शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो ये तो था आपका पूरा एक क्रेब्स साइकिल। क्या था? Krebs cycle. कहानी यहीं खत्म नहीं होती है। अब इसमें जो एटीपी का फॉर्मेशन होता है, क्या जो इसमें एटीपी बनते हैं वो भी आपसे पूछा जाता है कि कितने एटीपी का यहाँ पर फॉर्मेशन हुआ है, ठीक है, कितने एटीपी आपके यहाँ पर बने हैं, ठीक है, वो भी आपसे यहाँ पर पूछा जाता है, ठीक। तो वो अब हमें बताना है कि एटीपी का फॉर्मेशन कितना हुआ और कहाँ कहाँ पर हुआ। जो पहली स्टेज होती है आपकी आइसोसिट्रिक एसिड से, किससे? पहले बात तो आपका जो पाइरुविक एसिड होता है, पाइरुविक एसिड coenzyme acetyl coenzyme में जब कन्वर्ट होता है तो यहाँ पर आपके छह एटीपी का निर्माण बनता है। पाइरुविक एसिड को एसिटिल में बनता है तो यहाँ पर आपके छह एटीपी बनते हैं। कितने? छह एटीपी बनते हैं, ठीक है, पहली बात। दूसरा एटीपी आपका कहाँ बनेगा? जो आपका आइसोसिट्रिक एसिड है, आइसोसिट्रिक एसिड से ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड बनता है। आइसोसिट्रिक से ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड बनता है। इसमें भी आपके कितने बनते हैं? छह एटीपी बनते हैं। कितने बनते हैं? छह एटीपी आपके यहाँ बनते हैं। और बाकी आपका इसके बाद जब आपका अल्फा कीटोग्लूटेर अल्फा कीटोग्लूटेनिक एसिड से आपका सक्सिनिल कोएंजाइम बनता है तो इस कंडीशन में भी आपके छह एटीपी बनते हैं। कितने बनते हैं? छह एटीपी। क्वेश्चन हमेशा यहीं से पूछा जाता है, ठीक है, एटीपी कितने बनते हैं, ठीक है। ग्लूकोज के एक अणु में एक अणु का ऑक्सीडेशन होने पर कुल कितने एटीपी का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, या क्रेब्स साइकिल में कुल कितने एटीपी बनते हैं, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखना कि कितने बन रहे हैं और कहाँ कहाँ पर बन रहे हैं। स्टेप भी पूछ सकता है। आइसो आइसोसिट्रिक एसिड से क्या बनेगा आपका ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड के दौरान कितने एटीपी आपके बनते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। कितने बन रहे हैं यहाँ पर? छह बन रहे हैं। अब जो आपका सक्सिनिल कोएंजाइम है ये सक्सिनिक एसिड में कन्वर्ट होता है। सक्सिनिल कोएंजाइम आपका सक्सिनिक एसिड में कन्वर्ट हो जाए तो यहाँ पर आपके दो एटीपी बनते हैं। कितने बनते हैं यहाँ पर आपके? दो एटीपी। कितने एटीपी बन गए? दो। अब नेक्स्ट क्या होगा, सक्सिनिक एसिड आपका दोबारा फ्यूमेरिक एसिड में बनेगा। सक्सिनिक एसिड जब फ्यूमेरिक एसिड में कन्वर्ट होता है तो यहाँ पर आपके चार एटीपी बनते हैं। कितने बनते हैं, चार एटीपी का फॉर्मेशन होता है। इसके बाद आपका जो मैलिक एसिड होता है, मैलिक एसिड आपका कहाँ कन्वर्ट होगा, ये ऑक्सैलोसिट्रिक एसिड में। जब ये मैलिक एसिड ऑक्सैलोसिट्रिक एसिड में कन्वर्ट होता है तो यहाँ पर भी आपके छह एटीपी का फॉर्मेशन होता है। कितने एटीपी बनते हैं आपके, छह एटीपी। अब टोटल एटीपी काउंट कर लो कितने हो गए, छः छः बारह और चार सोलह, दो अठारह और छः कितने हो गए, चौबीस और छः तीस। तो यहाँ पर कुल कितने एटीपी मिल रहे हैं हमें, तीस एटीपी। कितने एटीपी, तीस एटीपी। ये आपको ध्यान रखना है कि क्रेब्स साइकिल में कुल कितने एटीपी हमें मिले थे, थर्टी एटीपी मिले हैं। कितने मिले हैं, तीस एटीपी आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, दिखाई दे रहा है ना, ठीक है, ठीक है, थर्टी एटीपी हमको यहाँ पर देखने को मिले हैं। इसके आगे देखो क्या कह रहा है, तो ये तो थी आपकी क्रेब्स साइकिल की पूरी कहानी जिसमें हमें कितने एटीपी मिल गए, थर्टी एटीपी हमें यहाँ पर देखने को मिल गए हैं, ठीक है। अब देखो, अब इसके बाद जो हमने चार पॉइंट तक पढ़ लिया है, उसके बाद जो फिफ्थ स्टेप है आपकी वो उसी तरह से होगी जिस तरह से अभी हमने स्ट्रक्चर में देखा था, क्या बन रहा था, क्या बन रहा था, अब क्या बनेगा, तो वो वही पूरी स्टेप है, ठीक है। तो फोर्थ कह रहा है आपका, कह रहा है ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड जो कि छह कार्बन का होता है से डी कार्बोक्सिलेज एंजाइम की उपस्थिति में, किसकी उपस्थिति में, डी कार्बोक्सिलेज एंजाइम होगा, कहां पर, ऑक्सैलोसक्सिनिक एसिड बनेगा, ठीक है। और क्या बनाएगा, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड बनाएगा जो कि पांच कार्बन का होता है, ठीक है। अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड पांच कार्बन का होता है और कह रहा है CO2 का एक अणु स्वतंत्र होता है और इस क्रिया में आपका कार्बन डाइऑक्साइड भी एक बाहर निकल जाता है। ये हो गई fifth fourth step. Fifth step की अगर हम बात करें तो अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड क्या था, अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड आपका क्या बना रहा था, जो कि पांच कार्बन का था अल्फा कीटोग्लूटेरिक एसिड, ये बना रहा था सक्सीनिल कोएंजाइम, चार कार्बन का, क्या, सक्सीनिल कोएंजाइम, मतलब कि जब चार कार्बन का बनेगा तो यहाँ से भी ये कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगा आपका, ठीक है। तो कह रहा है का निर्माण अल्फा कीटोग्लूटेरिक अम्ल डीहाइड्रोजनेज की उपस्थिति में, क्या था एंजाइम, क्या था आपका, अल्फा कीटोग्लूटेरिक अम्ल, और क्या हो रहा था, डीहाइड्रोजनेज की उपस्थिति में होता है और कोएंजाइम का एक अणु प्रयुक्त होता है और CO2 का अणु क्या होता है यहाँ पर स्वतंत्र होता है, बाहर आ जाता है, ठीक है। और NAD से क्या बनता है आपका, NAD reduce हो जाता है। NAD में कैसा हो जाता है आपका, रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। रिडक्शन में क्या होता है, हाइड्रोजन का जुड़ना, क्या हो जाता है रिडक्शन में, हाइड्रोजन का जुड़ना। तो NAD है, अब NAD में क्या हो गया, दो हाइड्रोजन ऐड हो गए, ऐड कितने हाइड्रोजन हो गए इसमें, दो हाइड्रोजन, तो इसका क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, ठीक है। जहां हाइड्रोजन जुड़ जाए वहां क्या हो रहा है, रिडक्शन, और हाइड्रोजन का निकलना ऑक्सीडेशन, ठीक है।
सिक्स आपसे कह रहा है कि सक्सीनाइल कोएंजाइम जो कि आपका चार कार्बन से सक्सीनिल थायोकाइनेज की उपस्थिति में, ठीक है, सक्सीनिल थायोकाइनेज की उपस्थिति में सक्सीनिक एसिड चार कार्बन का बनाता है, ठीक है। पहले भी आपका कितने कार्बन का, चार कार्बन का, और सक्सीनिक थायोकाइनेज की उपस्थिति में क्या बनाता है, सक्सीनिक एसिड बनाता है, जो कि आपका कितने कार्बन का रहता है, चार कार्बन का। और यहाँ पर क्या होता है, जल के एक अणु का उपयोग होता है, ठीक है, जल का एक अणु बन जाता है जिससे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में वृद्धि हो जाती है। कह रहा कोएंजाइम स्वतंत्र हो जाता है, ठीक है, और आपका जो कोएंजाइम होता है वो कैसा हो जाता है, रिलीज हो जाता है, और जीडीपी से क्या बन जाता है, जीटीपी का फॉर्मेशन बन जाता है, ठीक है, डाइफॉस्फेट से ट्राइफॉस्फेट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, इतना याद रखना। सेवंथ कह रहा है सक्सीनिक एसिड, अभी जो आपका बना है सक्सीनिक एसिड चार कार्बन का, से ऑक्सीकरण द्वारा अब इसका क्या होगा, ऑक्सीकरण द्वारा फ्यूमेरिक एसिड जो कि चार कार्बन का होता है, फ्यूमेरिक एसिड कितने कार्बन का होगा, चार कार्बन का, और सक्सीनिक एसिड क्या क्या होगा, ऑक्सीकरण द्वारा फ्यूमेरिक एसिड बनता है, ठीक है। और एफएडी से एफएडीएच, क्या एफएडी से एफएडीएच टू बन जाता है, तो इसमें भी एफएडी का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, एफएडी का क्या हो रहा है, एफएडी रिड्यूस हो रहा है, ठीक है। और कह रहा है सक्सीनिक हाइड्रोजनेज एंजाइम होता है, इसमें एंजाइम कौन सा होता है आपका, सक्सीनिक हाइड्रोजनेज एंजाइम होता है आपका, कौन सी स्टेप में, सेवेंथ स्टेप में। ये अर्थ कह रहा है फ्यूमेरिक एसिड जो कि आपका चार कार्बन का होता है, ये एच टू ओ का एक अणु क्या कर देता है, फ्यूमेर, फ्यूमरेज एंजाइम की उपस्थिति में जुड़ता है। जो आपका फ्यूमेरिक एसिड होता है इसमें जल का एक अणु जुड़ता है किसकी उपस्थिति में, फ्यूमरेज एंजाइम की उपस्थिति में जल का एक अणु आपका जुड़ जाता है, किससे, फ्यूमेरिक एसिड से, और मैलिक एसिड बन जाता है। क्या बन जाता है, मैलिक एसिड। केवल जल का अणु जुड़ा है इसलिए कार्बन यहाँ पर भी चार है और यहाँ पर भी चार है, केवल क्या इसमें बड़ा होगा, हाइड्रोजन दो बड़े होंगे और एक ऑक्सीजन बड़ा होगा, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है नाइन्थ, कह रहा है मैलिक एसिड के ऑक्सीकरण से ऑक्सैलो एसिटिक अम्ल बनता है। जब मैलिक एसिड का ऑक्सीडेशन कराया जाता है तो क्या बन जाएगा, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बन जाएगा, और एनएडी से क्या बन जाएगा, NADH2, यानी कि यहाँ पर एनएडी का क्या हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, एनएडी रिड्यूस हो रहा है, दो हाइड्रोजन को वहां से भी कम कर देगा ये, ठीक है। एंजाइम कौन सा होगा, मैलियो डिहाइड्रोजनेज एंजाइम, मैलियो जब मैलिक बनेगा तो मैलियो डिहाइड्रोजनेज एंजाइम की उपस्थिति होगी, ठीक है। तो ये तो हो गए आपके नौ स्टेप। इसके बाद कह रहा है एटीपी का निर्माण, यानी कि यहाँ से मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट अक्सर पूछा जाता है कि एटीपी कितने बने हैं और कहाँ कितने कितने अणु एटीपी के निर्माण हुआ है। कह रहा ग्लूकोज के एक अणु के कंप्लीट ऑक्सीडेशन पर, यानी कि इसका पूर्ण ऑक्सीडेशन करा दिया जाए ग्लूकोज के एक अणु का, तो उससे आपको 38 एटीपी ऑक्सीजन में ऑक्सी श्वसन में बनते हैं, ठीक है। कितने बनेंगे आपके? 38 एटीपी बनेंगे। कितने बनेंगे? 38 एटीपी बनेंगे ऑक्सी श्वसन में, ठीक है। कह रहा है इनमें से 8 एटीपी ग्लाइकोलाइसिस में, ठीक है। ऑक्सी श्वसन मतलब ऑक्सीजन की प्रेजेंट में जो श्वसन होता है उसे कहते हैं ऑक्सी श्वसन, ऑक्सीजन की प्रेजेंट में ना हो उसे कहते हैं अनाक्सी श्वसन, ठीक है। तो दो प्रकार की क्रियाएं होती हैं, एरोबिक रिएक्शन और एनारोबिक रिएक्शन। एरोबिक जो ऑक्सीजन के प्रेजेंट में हो, एनारोबिक जो ऑक्सीजन के प्रेजेंट में ना हो। तो कह रहा है इनमें से 8 एटीपी किसमें बनेंगे? ग्लाइकोलिसिस में, और 30 एटीपी आपके पायरुविक एसिड के एरोबिक ऑक्सीडेशन में बनते हैं, जो अभी हमने देखा था क्रेब चक्र में बन रहे थे हमारे 30 एटीपी। तो वही क्या था आपका पायरुविक एसिड के एरोबिक ऑक्सीडेशन में कितने बने थे? 30, और 8 आपके कहाँ बनते हैं? ग्लाइकोलिसिस में, ठीक है। तो 30 और 8 कितने हो गए? 38, ठीक है। कितने हो गए आपके? 38 एटीपी जो है आपके यहाँ पर कुल मिला के बन जाते हैं, ठीक है। नंबर एक कह रहा है पायरुविक एसिड से एसिटाइल को एंजाइम के बनने में आपके कितने मिले थे? 6 मिले थे। सब हमने वहां पर लिखा था, पीछे जो स्ट्रक्चर बनाया था, जो साइकिल पड़ी थी, उसमें सब एटीपी हमने लिखे हुए हैं, उनको आपको देखना है, केवल वही उसी तरह से यहाँ पर भी लिख दिया है, ठीक है। ये कहीं बाहर से नहीं आया, जो आपने पूरी साइकिल पढ़ी थी, क्या पढ़ी थी अभी? साइकिल पढ़ी थी, उसी साइकिल से ये अणु लिख दिए एटीपी के जो हमने वहां पर मेंशन किया था, ठीक है। तो दूसरा क्या था? दूसरा था आपका आइसोसाइट्रिक एसिड में ऑक्सैलो सक्सी-, ऑक्सैलो सक्सिनिक एसिड बनने में कितने मिल रहे थे? 6, ठीक है। और थर्ड कह रहा है अल्फा कीटो ग्लूटेरिक एसिड से सक्सीनामाइड, सक्सीनाइड एस्को एंजाइम बनने में भी आपके कितने मिल रहे थे? 6। फोर्थ सक्सीनाइल को एंजाइम से सक्सीनिक एसिड में कितने मिल रहे थे? 2 एटीपी। और फिफ्थ आपका है सक्सीनिक एसिड से फ्यूमेरिक अम्ल के बनने में आपको कितने मिल रहे थे? 4। कितने थे? सक्सीनिक से जब क्या बन रहा था आपका फ्यूमेरिक एसिड, तो वहां पर कितने बढ़ रहे थे? 4 बढ़ रहे थे। इसके बाद ला-, बाद में सबसे लास्ट था आपका मैलिक एसिड से ऑक्सैलो एसिटिक बन रहा था, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बन रहा था, वहां पर कितने मिल रहे थे आपको? 6। इन सबको अगर जोड़ा जाए तो कितने आएंगे आपके? 38। लेकिन ये आपके कितने? ये 38 नहीं है, ये कितने हैं आपके? 30। कितने हैं? 30, जो कि हमें कहाँ से मिले हैं? पायरुविक एसिड के ऑक्सीडेशन से मिले हैं, ठीक है। पायरुविक एसिड के एरोबिक ऑक्सीडेशन यानी कि वायवीय ऑक्सीकरण से, ऑक्सीकरण से मिले हैं। लेकिन इसमें जो 8 है, कितने हैं? 30 प्लस 8, 8 आपको कहाँ मिले हैं? 8 आपको मिले हैं ग्लाइकोलाइसिस से, ठीक है। किससे? ग्लाइकोलाइसिस से। तो कुल एटीपी का फॉर्मेशन कितना होता है? 38। ये आपको याद रखना, कितना कुल एटीपी का फॉर्मेशन कितना होता है? 38, ठीक है। तो ये हो गए आपके कुल एटीपी। इस प्रकार से एरोबिक रेस्पिरेशन में 38 एटीपी और एनारोबिक रेस्पिरेशन में मात्र 2 एटीपी का फॉर्मेशन होता है, ठीक है, 2 एटीपी का गेन होता है। समझ आ गया?
जो आपका वायवीय श्वसन होगा उसमें 38 एटीपी, जो आपका अवायवीय श्वसन होगा उसमें केवल दो एटीपी गेन होते हैं, ठीक है। ये आपका एनारोबिक जिसे कहते हैं अवायवीय, अवायवीय, ठीक। तो ये तो था आपका आज का सवाल जिसमें आपसे पूछा था कि पाइरुविक अम्ल के ऑक्सी ऑक्सीकरण, ठीक है, पाइरुविक अम्ल का ऑक्सी ऑक्सीकरण का वर्णन पूछा था, क्रेब्स साइकिल पूछा था, ठीक है। I hope कि आपको समझ में आया होगा। और पूछा था कि ग्लूकोज के एक अणु के कंप्लीट ऑक्सीडेशन से कुल मिलाकर कितने एटीपी का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको I hope कि समझ में आया होगा, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में अगला क्वेश्चन लेकर, बने रहिए हमारे साथ। Thanks for watching और वीडियो को शेयर कर दें, ठीक है। Thank you.